आचा आजकर एक बहुत फेमस कहावत हो गई है कि जिंदगी के लिए बीमा और एंटेटेन्मेंट के लिए साउथ का सनीमा लोगों की पहली चॉइस बन गया है बहुत ही बढ़िया लेकिन नॉर्ट इंडिया में अपने सामने खड़ी हर फिल्म को जुका के बंटास की गोली दिये जा रहा है सिनेमा तो सिनेमा आज ए ओटीटी पर भी रिलीज होगी और वहाँ भी इसको उतना ही प्यार मिला असली बात असली जादू तो अल्लू अर्जुन का है वाई साब उनकी जम के तारी फोड़ी है सत्रा दिसंबर को सिनेमा घरों में पुषपा रिलीज हुई थी वो ऐसा टाइम था जब स्पाइडर मैन पाईसें हमारे जेब से घसीत रहा था थेटर में पैर रखना छोड़ो पॉपकॉन सुंगने को भी नहीं मिल रहा था और अपने अलू भाई ऐसी फिल्म के सामने भीड़ गए वैल डन भाईस आप गुर्दा चाहिए ऐसे डिसीजन के लिए गुर्दे से जादा गुर्दे में दम चाहिए उस डिसीजन पर अडे रहने के लिए आड़ आड़ राधे शाम वाली मही और जर्सी जैसी फिल्में भी ओमिक्रॉन के डर से थेटर रिलीज से रोक दी गई है आरारार के लिए तो ऐसा कहा जा रहे कि अगर एक फिल्म अगले 6 महीने के अंदर रिलीज नहीं हुई तो ट्रेट एनलिस बोल रहे हैं बहुत भारी नुकसान हो सकता है और सिर्फ हिंदी के अंदर ये क्रेज है बाकी लैंग्विजेज में तो पूछिया मत इसी ने अलू अर्जुन को ये confidence दिया और उन्होंने इसका part 2 इंडिया की maximum लैंग्विजेज में लाने की बात कर दी कहावत है कि आदमी बल्वान हो तो पहलवान की लंगोड भी धीली कर दे फुश्पा का box office run ऐसी ही कहानी बताता है इतनी मुसीबतों के बाद भी ये 2021 की highest grossing movie बन गई है इसने अक्षे कुमार की सूरिवंसी को भी पीछे छोड़ दिया हिंदी बेल्ट में ये फिल्म सक्सेस की एक case study बन गई है लेकिन बड़ा सवाल है कि आखिर क्यों साउथ का सिनेमा लगातार हिंदी सिनेमा को सक्सेस और कांटेंट के मामले में पीछे छोड़ रहा है इसके कुछ कारण है सबसे पहला कारण रिस्क सबसे पहले तो साउथ इंडस्ट्री बॉलिवूड से कंपरेटिवली जाधा रिस्क लेने के लिए रेडी रहता है खासकर तेलिगू सिनेमा हर लेवल पर खुद को प्रूव करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है बाहु बली के बाद से हर कोई 300-300-400 करोड की फिल्में बनानी की बात कर रहा है हर बदलते टाइम के हिसाब से चाहे नहीं टेक्नोलीजी उस करना हो या नए कैमरा एंगल्स इस इंडस्ट्री ने ग्राजूली खुद को लगातार इंप्रूव किया है बॉलीवूड के लिए सबसे बड़ा चालेंज है उसकी रेंज जो लगातार कम होती दिख रही है मल्टिपलेक्स पर हॉलीवूड फिल्में कबजा जमा रही है और सिंगल स्क्रीन पर साउथ ये अपना बेस्ट कॉंटेंट औल ओवर इंडिया में दिखाने के लिए इतने भूखे नजार आते हैं कि खाने को मिले तो पूरा मार्केट खा जाएं उस लेवल पर है की नहीं दूसरे इंपॉर्टेंट चीज है कॉंटेंट ये साउथ से नौर्ट तक बड़ी असानी से पहुँचे है यूट्यूब ने फ्री आफ कॉस इनकी फिल्मों को लोगों के मॉबाइल स्क्रीन तक पहुँचा है को दिये हैं ताकि उस फिल्म का हिंदी वाला वर्जन ना आए क्यूंकि अगर वो आई तो रिमेक देखने का उन जाएगा भाई चुपो जाओ चुपो जाओ इसी चीज को लेकर सालीम खान ने भी कॉमेंट किया था कि इंडस्ट्री में अच्छे राइटर्स की कमी है दूसरी तरफ साउथ के पास अच्छे राइटर्स की कोई कमी नहीं है मिनल मुरली जैसी बेह चोटे बजट की फिल्म को भी कितने बहतरीन तरीके से दिखाया लेकिन दूसरी तरफ हिंदी मुवी इंडस्ट्री में 200 करोड की बजट वाली फिल्म भी बॉक्स ओफिस पर आईसे पिट जाती है कि पूछो ही मत सलमान साडू कामी रोख्षे जैसी सूपर स्टार्स के अलावा बॉलिवूड के पास इस टाइम को ऐसा स्टार्ट दिखाई देता है आपको जो लोगों को थेटर्स तक खीट सके बताईए मैं तो बलता हूँ अगर कॉंटेंट इनके पास नहीं होगा न तो इनको भी देखने के लिए लोग नहीं आएंगे फॉर एक्जामपल सलमान भाई की देखो अंतिम उसको देखने लोग थेटर नहीं गया OTT पर आने का इंतजार किया लोग ने और यहाँ पर अलु अर्जुन के लिए थेटर के बाई लाइन लगी है लेकिन समझने वाली बात यह है कि बिना कोई हिंदी फिल्म की अलु अर्जुन की पुश्पा दो बड़ी फिल्मों के साथ तक कर्द के बाद भी लोगों को थेटर सा कैसे खीच के ला रहे है यहीं पर एक और बात दिबाग में आती है पब्लिक इमेज जी हाँ त्री डियर्स बजरंगी भाई जान पीके जैसी फिल्मों को छोड़ दें रही सही कसर राध है सत्य में उजयते टू और हाउस फुल फोर चैसी फिल्मों ने पूरी कर दिया दूसरी तरफ इस वैक्यूम को भरने के लिए साथ का सिनेमा पूरी तरह से तयार नजार आता इसले पुब्लिक इस टाइम पर अगर सबसे आधा एक्साइटिड किसी फिल्म को लेकर है तो दस में से आट लोग किसी साथ इंडियन पैन इंडिया फिल्म का ही नाम लेंगे